Hello everyone, welcome to the class guys. कैसे हैं आप सभी? बहुत अच्छे होंगे। अब और भी अच्छे हो जाओगे जब आप नई NCERT देखेंगे। तो पिछली वाली जो NCERT के दोनों पार्ट वो ये हैं। अब जो न्यू NCERT आएगी, ऑब्वियस सी बात है जब syllabus, अ, जो है बहुत सारा रिड्यूस हो चुका है तो पतली हो जाएगी। तो syllabus कम हो गया, लेकिन अब जिम्मेदारी आपकी बढ़ जाएगी, तैयारी बढ़ जानी चाहिए। क्योंकि आप ये देखिए कि अगर टॉपिक कम होते हैं ना तो एग्जामिनर उन्हीं टॉपिक में से बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस आपसे पूछेगा। तो आपके कॉन्सेप्ट, आपका एक एक पॉइंट जो है सब्जेक्ट में बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। और ये स्ट्रांग कैसे होगा? जब आप दम से प्रैक्टिस करेंगे। तो दम से प्रैक्टिस हम आपको इसी चैनल पे कराएँगे। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मैं Physics पढ़ाता हूं और आपको Physics में मजा आ जाएगा, टेंशन मत लेना। हाँ, आपको इस चैनल पे डिटेल्ड वन शॉट मिलेंगे, इसके साथ साथ न्यूमेरिकल और पीवाईक्यू सीरीज और वो सब कुछ मिलेगा, असर्शन रीजन से लेकर के एमसीक्यू तक, जो आपके क्लास ट्वेल्थ में बिल्कुल आपको, आपको एकदम कॉन्फिडेंस देगा और अपने एग्जाम में आग लगा के आएँगे। क्लियर है? चलिए, तो, अ, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। आपको बता देते हैं कि भाई डाउनलोड syllabus कैसे करना है, और आप अब बुक में टिक कर लेंगे। पुरानी बुक है तो उसमें से हटा देंगे, जब तक नई बुक आएँगी तब तक तो अपन को पुरानी बुक से ही पढ़ना है ना, तो पुरानी बुक में आप कैंसिल करते जाएँगे भाई जो जो टॉपिक हटे हुए हैं। क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको होशो वास नहीं रहता या वो किसी कारण से नहीं ढूंढ पाते हैं, नहीं पता कर पाते हैं, तो भाई Deleted syllabus भी पढ़ लेते हैं। हाँ, ये कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन अपन को पता तो होना चाहिए कि कम से कम क्या क्या चीजें हटी हुई हैं। तो पहले तो हम आपको बता दें, जो बच्चे डाउनलोड, अ, करना चाहते हैं ना, तो सभी सब्जेक्ट के वो आपको कहाँ से मिलेंगे, आपको जाना है C B S E dot G O V dot in पर, और यहाँ से आपको एकेडमिक वेबसाइट पे जाना है। देन एकेडमिक वेबसाइट, वेबसाइट पे जाओगे ना तो ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप करिकुलम में जाओगे, करिकुलम में जाओगे तो यहाँ पे 2023, और ये इसमें जाने के बाद देन एकेडमिक इलेक्टिव्स में जाओगे, और उसके बाद ये जो, जो भी सब्जेक्ट के आपको डाउनलोड करने हैं नया syllabus, वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए अब आपको बता दें कि न्यू वाली जो NCERT जो है, ये रेशनलाइज syllabus है क्या? नहीं, ये नहीं है। तो न्यू वाली NCERT कैसे देखेगी, तो चलो ये आपको बता देते हैं। देखिए जरा, ये आप यहां पर देख पा रहे हैं, ये देखो ये क्या लिखा है, रेशनलाइज्ड 2023-24 है ना। तो ये नई वाली NCERT में कुछ इस तरीके का आपको मिलेगा, ये इंडेक्स है इसका। लेकिन आपको ये नहीं पता ना, इसमें, इसमें ये तो नहीं लिखा कि कौन-कौन सा syllabus हट चुका है, कौन-कौन से टॉपिक हट चुके हैं। तो अब आपको बता देते हैं, अगर आपके पास ये, अ, पुरानी वाली NCERT है तो आप इनमें पेज नंबर के हिसाब से आप टिक करते जाएंगे, और जब भी, और इनको आप लिख भी लें यहाँ पे, ताकि आपको पता रहेगा कि जब टीचर कोई, अ, पुराना लेक्चर आप देख रहे हैं, हाँ किसी भी टीचर का, तो फिर आपको पता होना चाहिए कि ये वाला टॉपिक तो सर हटा हुआ है, मैं इसमें अपना टाइम ज्यादा नहीं दूंगा। क्लियर? चलो तो हम पार्ट वन NCERT, ये अब अपनी पुरानी ओल्ड वाली NCERT है जिसको अभी तक हम यूज कर रहे हैं, सारे बच्चे अभी इसी को यूज कर रहे हैं। ठीक, चलो तो सबसे पहले आपको बता दें कि इसमें क्या क्या हटा हुआ है। तो आप ये देखिए, पेज नंबर आ जाएंगे आप सिक्स पर। तो पेज नंबर सिक्स में आप जाएंगे तो चार्जिंग बाय जो इंडक्शन है ये टॉपिक हटा हुआ है। क्लियर है? आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका और डायरेक्ट मेरे साथ में ही करते चलो ना आप। क्लियर? तो पेज नंबर इस पे आ गए। अभी आप चैप्टर टू में आ जाओ। चैप्टर टू में आएंगे तो चैप्टर टू में आपको क्या देखने को मिलेगा, पेज नंबर तिरासी पे आ जाओ। तो पेज नंबर तिरासी पर जब आप आते हैं तो ओके, हाँ जी, तो पेज नंबर तिरासी पर आ जाओ। अगर आपकी बुक में वेंडीग्राफ जनरेटर है तो आप इसको, इस वेंडीग्राफ जनरेटर को हटा दें। क्लियर? देन आ जाते हैं आप किस पर, देन आप आ जाओ नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, तो नेक्स्ट आप आ जाएं पेज नंबर एक सौ दो, या चलिए इसमें दिया है क्या कार्बन रजिस्टर, नहीं, तो इसमें कार्बन रजिस्टर नहीं दिया, यहां पर कार्बन रजिस्टर नहीं दिया, लेकिन अगर आपकी NCERT में है तो कार्बन रजिस्टर जो टॉपिक है ये हट चुका है। मतलब कलर कोडिंग जो होती है ना कार्बन रजिस्टर की, वो हट गई है। इसके अलावा आप ये देखेंगे इसमें कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस, मतलब ये पेज नंबर 107 पर कॉम्बिनेशन ऑफ रजिस्टर्स जो है सीरीज एंड पैरेलल कॉम्बिनेशन, ये हट चुका है। कारण इनके हटने का ये है कि बहुत ज्यादा रेपिटेटिव हो चुके हैं ये, टेंथ क्लास में भी आपने इनको पढ़ा series parallel combination of resistance, अब फिर से आ गई, तो जो रिपीटेशन वाली चीजें हैं उसको CBSE ने हटा दिया। क्लियर? देन आप आ जाते हैं थोड़ा सा इसमें और आगे बढ़ेंगे, पेज नंबर पेज नंबर 120 पर ये जो मीटर ब्रिज दिया है और पोटेंशियोमीटर दिया है, आप ये दोनों भी, मतलब ये तीनों या चारों पॉइंट ये सब हट चुके हैं। क्लियर है? ठीक, तो इसको मत समझ लेना कि ये भी हट गया। ठीक, तो ये हट चुके हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या खुद से टिक करते जाओ, साथ में टिक करते जाओ। नाउ नेक्स्ट हम आ जाएंगे पेज नंबर 140 पर आ जाओ। तो पेज नंबर 140 पर आप आओगे तो यहां पर ये हट चुका है, मोशन कंबाइंड इलेक्ट्रिक फील्ड है ना, ये perpendicular electric field magnetic field वाला वेलोसिटी सिलेक्टर वाला पार्ट ये हट गया। इसके अलावा आप यहां पर आ जाएंगे तो टॉरॉइड तो पूरी तरीके से हट चुका है, बट सोलेनॉइड, सोलेनॉइड में आपको कॉन्सेप्ट पढ़ना है, डेरिवेशन नहीं पढ़ना। कॉन्सेप्ट पढ़ना है, डेरिवेशन नहीं पढ़ना, सोलेनॉइड में डेरिवेशन नहीं पढ़ना। क्लियर है? नेक्स्ट, नेक्स्ट आप आ जाएंगे इसी में साइक्लोट्रॉन दिख रहा है क्या? नहीं, ऑलरेडी हटा हुआ है, तो साइक्लोट्रॉन भी इसमें से हटा हुआ। अगर आपकी बुक में साइक्लोट्रॉन है तो वो हटा हुआ है। क्लियर है? चलिए तो ठीक, चलो अब हम आगे बढ़ जाते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
नाउ नेक्स्ट चैप्टर फाइव में आ जाएंगे हम। तो चैप्टर फाइव में इसमें क्या हटा हुआ है, चैप्टर फाइव में इसमें हटी हुई है अर्थ मैग्नेटिज्म, पेज नंबर 185, पेज नंबर 185 पर। क्लियर। इसके साथ साथ पेज नंबर 195 पे परमानेंट मैग्नेट एंड इलेक्ट्रोमैग्नेट, ये भी हटा हुआ syllabus है। ठीक, चलिए इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, चैप्टर सिक्स पे आ जाएंगे। तो चैप्टर सिक्स में आप ये देखें कि यहां पर पेज नंबर 215, हाँ जी 215 यही है ना, हाँ 215 और 218, क्लियर। तो ये मतलब एनर्जी कंसीडरेशन और एडी करंट, ये दोनों डिलीटेड हैं, ये दोनों डिलीटेड है, ये आपको नहीं पढ़ना। क्लियर। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब आप आ जाओ page number chapter seven. Chapter seven में आपको सब कुछ करना है, बस एलसी ऑसिलेशन ये नहीं करना, एलसी ऑसिलेशन नहीं करना। क्लियर है, ये नहीं करना। ठीक, समझ में आ रहा है? साथ साथ में आप टिक करते चलें, आप चाहें तो पेज भी खोल सकते हैं भाई, अब उसी चैप्टर में आ जाओ। ठीक, चलिए अब आप आ जाएं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मतलब चैप्टर एट आपको ये पूरा करना है। क्लियर है, चैप्टर एट आपको पूरा करना है। नेक्स्ट भाई पार्ट टू कहाँ है इसका, अच्छा ये चलिए ठीक है। अब हम आ जाते हैं पार्ट टू पे। तो पार्ट टू में आप ये देखें, पार्ट टू तो दूसरी बुक है ना अपने पास है, ठीक है, देखिए जरा। तो पार्ट टू में हमने ऑलरेडी लिख करके रखा है क्या क्या करना है। तो पार्ट टू में आपको डिस्पर्जन थ्रू प्रिज्म ये वाला पार्ट नहीं करना, और ये आपको मिलेगा पेज नंबर 332 पे। क्लियर, ये नहीं करना। ठीक, चलिए नेक्स्ट हम आ जाते हैं इसी में, आ, इसी में जो ऑप्टिकल या ये जो नेचुरल फेनोमेना है ये भी आपको नहीं करना। क्लियर है, ये भी आपको नहीं करना। और ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में ह्यूमन आई नहीं करना। क्लियर है, तो ये आपको नहीं करना, वो टेंथ क्लास का ही पार्ट है बेसिकली। चलिए तो नेक्स्ट आप आ जाएंगे चैप्टर टेन। तो चैप्टर टेन में से तो काफी कुछ हटा हुआ है, जैसे कि आ, ये यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, ये जो है ओनली कॉन्सेप्ट, सिर्फ आपको concept, only concept, no derivation, इसका आपको डेरिवेशन नहीं करना। यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट ये आपको मिलेगा पेज नंबर 362 पे। ठीक, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है वैसे, लेकिन आपको इसका डेरिवेशन नहीं करना। क्लियर। नेक्स्ट आ जाएंगे भाई, देखो इसमें डिफ्रैक्शन और पोलराइजेशन ये भी बिल्कुल नहीं करने हैं, ये आपको पेज नंबर 367, 360, अ, 76 पे मिल जाएंगे। ठीक, चलिए ये दोनों टॉपिक्स अपन को नहीं करने हैं। क्लियर है? आगे बढ़ जाएं। देखिए जरा, इसके बाद हम आ जाते हैं, अ, जो चैप्टर नंबर 11 पर। चैप्टर 11 पर आ जाते हैं। चैप्टर 11 में आपको सिर्फ और सिर्फ आखिरी टॉपिक नहीं करना, बहुत छोटा सुंदर चैप्टर है, डेविएशन एंड जर्मर एक्सपेरिमेंट, ये आपको नहीं करना। क्लियर है? ये आपको नहीं करना। नेक्स्ट हम आ जाएंगे चैप्टर 12। तो चैप्टर 12 में आप देखें कि आपको इसमें क्या नहीं करना भाई, अ, 13.6, 13.6, अ, ठीक है। चैप्टर 6 में आपको क्या नहीं करना, सॉरी चैप्टर 12 बोल रहा हूं मैं, हम्म, चैप्टर 12 तो आपको पूरा करना है, चैप्टर 12 आपको कंप्लीट करना है। ठीक, चैप्टर 13 में आ जाओ। चैप्टर 13 में आपको nuclear force and radio activity नहीं करनी, जो कि आपको मिल जाएंगे 444 एंड 440, 445 एंड 446 पे आपको मिल जाएंगे। क्लियर? इसके बाद आप देखते जाएं और आप आ जाएं जो फाइनल अपना चैप्टर, आखिरी चैप्टर, ये ऑलरेडी बहुत रिड्यूस हो चुका था। आ, इसमें से आपको यहां से कुछ भी नहीं करना है, मतलब आप ये देखें तो पेज नंबर 485 से ये पूरा गायब है। क्लियर? तो ये हो गया अपना Deleted syllabus. अब मैंने आपको फिर से बताया कि आपको जरूरी क्या है कि आप अच्छे से मेहनत करें और बढ़िया से पढ़ाई करें। और इसके लिए आपको ना देखो Physics पढ़ना है आपको, तो आप सभी जानते हैं भाई, बहुत सारे बच्चे तो ऑलरेडी जानते होंगे कि Telegram channel Abhishek Sahu sir Physics को आप ज्वाइन करें। यहाँ पर आपको पीडीएफ, नोट्स वगैरह सब कुछ प्रोवाइड कराया जाता है। और यहाँ पर होने वाले हैं 100,000 स्टूडेंट्स, मतलब 1 लाख स्टूडेंट्स। तो Telegram चैनल पे तो भाई बड़ी बात है हमारे लिए, तो आप ज़रूर से इस चैनल को ज्वाइन करें अगर आपने अभी तक नहीं किया। और साथ में Physics में आग लगाएंगे, डरने की बात नहीं है, जो है चाहे CBSE कुछ भी करे, लेकिन आप स्टार्टिंग से पढ़ेंगे तो आप बिल्कुल तबाही मचा देंगे एग्जाम में। ठीक, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.